दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि किस तरह से आप घर बैठे-बैठे अपनी पॉलिसी की जो है surrender value निकाल सकते हैं। आप सभी जानते हैं कि 15 दिन के अंदर अंदर अगर आप पॉलिसी को कैंसिल करते हैं तो आपका दिया हुआ पूरा प्रीमियम अमाउंट वापस हो जाता है। वहीं पे आप लोग कंफ्यूज इस बात पे रहते हैं कि मान लेते हैं 15 दिन का टाइम निकल गया, 2-3 महीने हो गए या फिर 2-4 साल हो गए, उसके बाद अगर आप पॉलिसी को कैंसिल कराते हैं तो आपको कैंसिल कराने पर कितना पैसा मिलेगा। पॉलिसी को कैंसिल कराने के लोगों के अपने कारण हो सकते हैं, कोई फाइनेंशियल सिचुएशन के चलते आगे के प्रीमियम्स नहीं भर पाते हैं, तो कोई जो है पॉलिसी को अब जाके पूरी तरह से समझ पाए हैं और उन्हें लगता है कि पॉलिसी उतनी फ़ायदेमंद नहीं है जितना कि शुरुआत में बताया गया था। आपकी पॉलिसी को सरेंडर करने का कारण भले जो भी हो, बट आज की वीडियो की मदद से आप surrender value के बारे में कंप्लीट जानकारी पाने वाले हैं, जिससे कि आपको कोई और वीडियो को एक्सेस करने की ज़रूरत ना पड़े। हो सकता है वीडियो बाकी वीडियोस के कंपैरिजन में थोड़ा लंबा हो, बट आपको जो है इसे अंत तक देखना है, जिससे कि आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस मेरी रिक्वेस्ट आपसे ये है कि वीडियो की शुरुआत में ही आप वीडियो पर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि ये जो महत्वपूर्ण जानकारी जो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ वो आप तक इसीलिए पहुंच पाई है क्योंकि इससे पहले लोगों ने जो वीडियो पे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब किया है, इसे यूट्यूब जो है सबसे पहले हमारे वीडियो को आप तक लेकर आया है। दोस्तों, हमारे देश में जो ज़्यादातर पॉलिसीज़ बेची जाती हैं वो एंडाउमेंट क्राइटेरिया में आती है। इसका कारण सिंपल है कि इसमें जो एजेंट है उसको सबसे ज़्यादा कमीशन मिलता है। वहीं पे अगर आपने टर्म प्लान ले रखा हो या यूलिप पॉलिसी ले रखी हो तो उसका surrender value कैलकुलेट करना मैंने आपको ऑलरेडी बाकी वीडियोस में बता रखा है, जो कि आप जो है हमारे चैनल पेज में जाके एक्सेस कर सकते हैं। उसका जो लिंक है मैं चाहे तो आपको कमेंट बॉक्स में सबसे ऊपर दे भी देता हूँ, जहाँ से जो है आप डायरेक्टली एक्सेस करके उस वीडियो तक पहुँच पाएंगे। बट बाकी जो 90% जो पॉलिसीज़ हैं वो एंडाउमेंट क्राइटेरिया में आती हैं, जो कि मैं आपको इस वीडियो में आज एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। दोस्तों, किसी भी पॉलिसी की दो surrender value निकलती है, एक होता है गारंटीड surrender value और दूसरा होता है special surrender value. Guaranteed surrender value का मतलब होता है मिनिमम surrender value. इसका मतलब लाइफ इंश्योरेंस कंपनी जो है आपको कम से कम इतना तो अमाउंट देगी ही देगी। अब इसके ऊपर जितना दे वो जो है अलग से कैलकुलेट होगा। तो सबसे पहले आइए हम लोग जो है गारंटीड surrender value या जो मिनिमम surrender value क्या है वो कैलकुलेट करना सीखते हैं। आप देखेंगे जो भी आपकी पॉलिसी डॉक्यूमेंट है उसमें लास्ट में आपको कहीं ना कहीं इस तरह का टेबल नज़र आएगा जहाँ पे गारंटीड surrender value फैक्टर्स दिए होंगे। अब आप इस टेबल को देखेंगे तो ऊपर के जो साइड में आपको जो है पॉलिसी की टर्म नज़र आएगी, वहीं पे जो लेफ्ट साइड में आप देखेंगे पॉलिसी की ईयर मेंशन्ड है। तो अगर मान लेते हैं आप जो है पॉलिसी को पाँचवें साल में जो है ख़त्म करना चाह रहे हैं, तो आप जो लेफ़्ट कॉलम में जो पाँचवें वाले एरिया में जाएंगे और उसके आगे वाले आप रो को चेक करेंगे। और मान लेते हैं अगर आपकी पॉलिसी का जो टर्म है वो 50 साल का है, तो 50 साल और यहाँ पे 5 को अगर आप इंटरसेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे वहाँ पे 50% लिखा हुआ है। तो ये जो है गारंटीड surrender value फैक्टर निकल कर आया है कि 50% आपको एटलीस्ट मिलना है। अब ये 50% क्या हुआ, मान लेते हैं पाँच साल के अंदर अंदर आपने पाँच लाख रुपए जमा किए, तो इसका मतलब पचास परसेंटेज उसका निकल कर आया ढाई लाख रुपए, यानी अगर आपने फाइव लाख रुपीज़ दिया है तो मिनिमम आपको टू पॉइंट फाइव लाख रुपीज़ मिल रहा है। तो इसी तरह से आपको जो है हर साल के लिए चेक करना पड़ेगा। अगर दूसरे साल में अगर आप बंद कर रहे हैं और अगर आपका पॉलिसी टर्म 45 ईयर्स का है तो दूसरे और 45 के नीचे आप देखेंगे तो थर्टी परसेंटेज लिखा है। इसका मतलब क्या हुआ कि मिनिमम आपने अभी तक जितना भी प्रीमियम दिया है उसका थर्टी परसेंटेज अमाउंट आपको मिनिमम मिलेगा, ये गारंटीड है ये, है ना। वहीं पे जो स्पेशल surrender value होती है, आप जानते हैं जो भी आप एंडोमेंट पॉलिसी लेते हैं उसमें कोई ना कोई बोनस या कोई प्रॉफिट भी जुड़ता है, तो ये जो प्रॉफिट का भी कुछ परसेंटेज जो है आपको इसके साथ दिया जाता है। उसके अलावा कई बार जो है लाइफ इंश्योरेंस की जो ऑफिस होती है वो भी थोड़ा स्पेशल कंसिडरेशन दे के थोड़ा और बड़ा अमाउंट आपको दे सकती है। तो उस सबको जब जोड़ के जब निकाला जाता है उसे हम कहते हैं स्पेशल surrender value. अब ये जो स्पेशल surrender value को निकालना जो है आप ये टेबल से नहीं कर सकते, इसलिए मैं आप लोगों से सजेस्ट करूँगा कि अगर आपको स्पेशल surrender value निकालना है जो कि आपको एक्चुअल में मिलने वाला है, इसके लिए आपको जो है कहीं पे भी कैलकुलेटर हो या कोई और वेबसाइट में जाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सा प्रोसीजर है, जो भी लाइफ इंश्योरेंस ऑफिस है उसका जो कस्टमर केयर नंबर है उस कस्टमर केयर नंबर पे आप एक बार बस कॉल कर दीजिए। अपने पॉलिसी से रिलेटेड हो सकता है वो कुछ डिटेल्स आपसे पूछें, जैसे आपका पॉलिसी नंबर क्या है, आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, कि वो चाहते हैं कि आपका वेरिफिकेशन हो जाए कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई गलत व्यक्ति जो है जानकारी ले जाए। तो जब वेरिफिकेशन एक बार हो जाता है तो वो खुद ब खुद जो है आपको क्या surrender value है आपकी पॉलिसी की वो बता देंगे। हो सकता है उसके अलावा वो आपको थोड़े और अलग दूसरे प्लान सजेस्ट करें या कहीं ना कहीं कुछ सेल्स करने की कोशिश करें, तो उससे भी आप सतर्क रहें, ऐसा ना हो कि एक पॉलिसी आप बेचने जा रहे थे कहीं और दूसरी पकड़ा दी उन्होंने। तो इस बात के लिए मैं आपको ऑलरेडी सतर्क करूँगा कि कहीं ना कहीं जब आप सरेंडर कराने जाते हैं तो अपनी सेल्स पिच के साथ तैयार रहते हैं कि हाँ सर ये तो गलत हुआ आपके साथ, आपको जो पॉलिसी दी गई थी उतनी फ़ायदेमंद नहीं थी, बट मैं आपको एक ऐसी पॉलिसी बताऊँगा जिससे कि इसका नुकसान जो है उसकी भरपाई हो पाए। तो बिल्कुल भी उस सब में नहीं गिरें, बस जो है उनसे जानकारी लें और फ़ोन काट के रख दें। दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि जो पॉलिसी की surrender value का टेबल है ये सेकेंड ईयर से चालू हो रहा है। इसका कारण सिंपल है कि अगर आपने मिनिमम दो साल का प्रीमियम भरा हो तो ही आपकी गारंटीड surrender value निकल कर आती है। बाकी सभी केसेस में जो है आपने जितना प्रीमियम दिया है वो पूरी तरह से लूज़ हो जाता है। बट आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो व्यक्ति को surrender value मिल भी रही है वो आपसे ज़्यादा नुकसान में है। बताता हूँ कैसे। जैसे कि आप देख रहे हैं कि तीसरे ईयर के सामने थर्टी परसेंटेज लिखा है, इसका मतलब ये व्यक्ति ने कम से कम तीन साल का प्रीमियम भरा होगा तब जाके उसको एक साल का प्रीमियम का अमाउंट वापस दिया जा रहा है। तो वहीं पे उनको तो दो प्रीमियम का लॉस हुआ, बल्कि आप जो है पहले साल में पॉलिसी को सरेंडर कराने का सोच रहे थे तो आपको केवल एक साल का प्रीमियम लॉस हो रहा है।
दोस्तों, आपको बता दूं कि जब भी आप पॉलिसी को सरेंडर करते हैं तो उसमें अगर आपने कोई अलग से एडिशनल राइडर ले रखा हो, उसके लिए प्रीमियम दिया हो, या फिर हो सकता है आपने पॉलिसी के प्रीमियम के साथ कुछ टैक्स भरा हो, तो ये सब जो अमाउंट है ये आपको कभी रिटर्न नहीं मिलता है। वहीं दोस्तों एक तरीका है जिससे कि कम से कम आपने जो प्रीमियम अमाउंट दिया है उसके ऊपर थोड़ा प्रॉफिट कमा के ले जाएं। तो ये जो तरीका है मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्क्लोज़ करने जा रहा हूँ, इसलिए आप वीडियो पे ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरा नेक्स्ट वीडियो जल्द से जल्द आप तक पहुँच पाए। और जैसे ही ये वीडियो रिलीज़ हो जाएगा तो मैं इस वीडियो का लिंक जो है इस वीडियो के एंड स्क्रीन में दे दूंगा, जिससे कि आपको कहीं और भटकने की ज़रूरत ना पड़े। आप डायरेक्टली जो है एंड स्क्रीन में जैसे ही पहुंचेंगे वीडियो के, तो वहां से आप क्लिक करके उस वीडियो को एक्सेस कर पाएंगे।